इसलाम अलेकुम विवर्ज यह इस लाइटिंग पैनल की विडियो लेकिया है आपके लिए लाइटिंग कंट्रोल पैनल है यह कैसे प्रेट होता है यह कैसे इसकी वाइरंग की हुई है यह दिखाते हैं यह तो उपर रेडियर बिलू तीन फेस है तो इसमें दो सेट है सेट वन और सेट टू यह सेट वन और यह सेट टू यह मैनुवली यून था यह मैनुवली डायरेक्ट होनों और इसको आटो पे कर देते हैं एक अब्रेज आटो पे यह इसका कंट्रोल है अब यह इसकी अंदर की सूत्यार है यह न्यूटल इदर न्यूटल बाहर लगेगी यहां पे पूरी जो के वाली है और अभी उसकी जो वायर है न्यूटल की उसमें मैंने डायरेक्ट इस पूर्ड गाई है एक इस एक सेट वान का है कुंट्रेक्टर एक सेट वान से यह वाली जो यह ब्रेकर है यह उनों जेंगे और सेट टू से यह दूसरे वाले यह उनों जेंगे यह देखें यह सेट वाल है और यह सेट वाल तो यह चाहिए कैसे के लाइटिंग पैनल है और एक टाइम में एक ओन रहेगा वो कस्टमर को ऐसे चाहिए कि एक कुंटेक्टर ओनो जब यह बंद ओ तो दूसरा ओनो जाए तो एक की टाइमर से यह दूनों कुंटेक्टर ओन ओफ होंगे एक नर्मली ओपन से और एक नर्मली क्लोस से यह कंट्रोल का फ्यूज है यह तीन इंडिकेशन जो लेंप है उस के लिए है इसमें न्यूटल फेस लगी है और यहां पे यह बना हुआ ना मैप यह देख है यह कुमन है एक नंबर चाहर ओपन यह जो दो नंबर लिखा हुए हां पर यह नर्मली क्लोस एक कुंटेक्टर इससे ओनोंगा पर एक यह किस्टेक्टर होने है है जैसे हम चेंज करेंगे मैनौली गुमा के हैं यह जैज है है यह दो हुआ है यह तो है यह दो गटेक्टर लगा के हम इसको इस तरह चेंज करना हो उसके लिए ये आइडिया भी है और ये ड्राइंग है इसके अभी रफ सी बनाई हुई है ये दो कॉंटेक्टर होगे ओन ओफ लेंप ये ओन ओफ लेंप सेट टू का यहां पे ये सेलेक्टर सुच है मैनुवल आटो मैनुवल आटो अभी ड्राइंग इसकी सही करके बनाएंगे ये टाइमर का ये कॉमन और ये क्लोज और ये नर्मली ओपन से सेलेक्टर है तो ये इसके बनाएंगे इसमें अबर की पैटलोग भी है इसमें कि ये टाइमर जो भी हम लेंगे उसके अंदर से एक एटलोग लेकरती है बहुत बहुत शुक्रिया ये वीडियो काफी देर के बाद बावगी है कि मैं तक्सान में गया हुआ था चुटी अभी एक साल के बाद तक्रीब नाएं और अभी जो नई वीडियो है वह बनती रहेंगी सीखने सिकाने का मामला जो है अधार रहेगा बहुत बहुत शुक्रिया है अल्हाँ आप